आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी को Shubham Shiksha के यूट्यूब चैनल पे। सो जय हिंद एवरीवन, welcome to Shubham Shiksha. आज जो हम लोग करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, वो है सोशल साइंस सीरीज का, जो कि आपका फोर्थ चैप्टर है। यानी कि पहले हमने power sharing, federalism, life line of Indian economy और जो चौथा चैप्टर जो आज करने जा रहे हैं वो है DEVELOPMENT इन वन शॉट। हम लोग आज इकोनॉमिक्स के फर्स्ट चैप्टर DEVELOPMENT को शुरू से लेकर के अंत तक देखेंगे एनसीईआरटी द्वारा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस सीरीज का शुरुआत 25 नवंबर, सॉरी, 23 नवंबर से हो चुका था, जिसमें कि हमने power sharing, federalism, life line of Indian economy की बात कर चुके हैं। आज DEVELOPMENT करने के बाद हम लोग आगे फर्दर मूव करते रहेंगे। इसी बीच हमने साइंस, एसएसटी, मैथ सभी का वन शॉट जो है चैनल पे लगा दिया है, प्लेलिस्ट लगा करके। आप जाके सर्च कीजिएगा यूट्यूब पे Shubham Shiksha, वहाँ पे जैसे जाइएगा प्लेलिस्ट पे टिपने पे आपको दिखेगा क्या, प्लेलिस्ट पे जैसे जाइएगा आपको मिलेगा एक वन शॉट नाम का पूरा का पूरा लिस्ट। उस लिस्ट में आपको one shot mathematics, one shot science, one shot SST लिखा हुआ है। कुछ दिनों बाद वहाँ पे वन शॉट संस्कृत, चाणक्य नीति संस्कृत का जो कोर्स आने वाला है वो, क्रैश कोर्स ऑफ मैथमेटिक्स जो कि एक तारीख से शुरू होने वाला है एक दिसंबर से, वो सभी आपको अरेंज करके उसमें रख दिए जाएंगे आपके लिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं DEVELOPMENT. इस चैप्टर का नाम है DEVELOPMENT, जिसका मतलब होता है विकास। देखिए क्या है, the idea of DEVELOPMENT और progress has always been with us. हमारे साथ, हमारे पास हमेशा जो DEVELOPMENT का आइडिया जो होता है, प्रोग्रेस बढ़ते रहने का जो आइडिया होता है हमारे पास हमेशा रहता है। We have aspiration और desire about what we would like to do and how we would like to live. हम लोग कैसे जीते हैं, हमें क्या पसंद है, इसका हमें हमेशा इच्छा या मनोकामना रहती है। Similarly we have ideas about what a country should be like. उसी तरह हमारे पास एक आइडिया ये भी होता है कि कंट्री कैसा होना चाहिए, what are the essential thing that we required, हमें क्या क्या जरूरत की चीज़ें चाहिए, can life be better for all, क्या सभी के लिए लाइफ जो है अच्छी तरीके से हो सकती है, how should people live together, कैसे सब लोग साथ रह सकते हैं, can there be more equality, क्या, क्या सभी में एक तरह का समानता हो सकता है या समानता सबके बढ़ सकती है। तो DEVELOPMENT क्या होता है, DEVELOPMENT is involve thinking about this question. ये सभी जो क्वेश्चन मैंने अभी बताया इसके बारे में पता करना ही DEVELOPMENT के बराबर है कि क्या सबको एक अधिकार मिल सकता है कि नहीं, सबको इसेंशियल सामान जो जरूरत है वो पूरा हो सकता है कि नहीं, क्या सबका लाइफ और आसान हो सकता है कि नहीं। ये सभी क्वेश्चन का जवाब कौन देता है, DEVELOPMENT देता है। जो ज़्यादा डेवलप होगा वो सभी चीज़ें की जरूरत कम पड़ेगी, जो ज़्यादा अच्छा होगा उसका लाइफ बेटर चल रहा होगा, जो ज़्यादा अच्छा होगा वो लोग साथ भी रह सकते हैं, जो पारिवारिक अच्छा है वो आराम से बिना कमाए वो साथ में रह सकते हैं, ठीक है। तो DEVELOPMENT involve thinking about this question and about the way in which we can work together achieving this goal. कैसे हम लोग इस जो सोचे हुए हैं उसको करेंगे, इस बात पर कैसे आगे बढ़ेंगे, ये सभी जो, जो भी आता है सभी इस बात को बोलते हैं हम लोग DEVELOPMENT। यानी कि आपके सोचने से लेके आपके लक्ष्य पाने तक का जो भी प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, जो पाथ है, इसको बोलते हैं DEVELOPMENT। मतलब आप सोचे हैं कि आपको यहाँ जाना है तो आप यहाँ से चलना शुरू किए, चलना शुरू कर दिया, आप जैसे जा रहे हो, इधर से ऐसे पूरा मुड़ के जा रहे हो या ऐसे जा रहे हो, आप यहाँ से चल दिए यहाँ के लिए, अपना लक्ष्य सेट कर लिए कि वन किलोमीटर चल दिए जीरो किलोमीटर से, तो आपका जो है DEVELOPMENT होना शुरू हो चुका है, ठीक है। This is a complex task in this chapter we shall make a beginning at understanding level. एक बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क है, लेकिन हम लोग इस चैप्टर में सिर्फ थोड़ा मोड़ा बात पढ़ेंगे। You will learn more about this issue in greater depth in higher classes. आप जैसे बड़े बड़े क्लासेस में जाइएगा, हायर क्लासेस में, you will, you will see, you will see in, in higher classes जाने पे आपको अच्छे तरीके से दिखाया जाएगा, ठीक है। Also you will find answer to many of this question not just in economics but also in your course of history and political science. आप सभी का जो, जो भी आपका आगे का आंसर होगा वो ना ही सिर्फ अपने इकोनॉमिक्स बुक में बल्कि हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इन सभी बुक में आप इनको पढ़ने को आपको मिलेगा। This is because the way we live together is influenced by the past. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आज जो हम जी रहे हैं हमारे पिछले कार्यों को किया गया के अनुसार होगा। मान लीजिए पि-, पिछले दिन हमने ना दो सौ रुपये अपना गुम, गुम कर लिया, तो आज जो होगा दो सौ कमी मुझे महसूस हो रही होगी। अगर वो दो सौ रुपये सेव करके रखा रहता तो आज मेरा अच्छा होता। एग्जाम्पल के तौर पे पास्ट अगर अच्छा है प्रेजेंट अच्छा होगा, प्रेजेंट अच्छा है फ्यूचर अच्छा होगा। बात समझे कि नहीं समझे? समझ गए सर, ठीक है। तो we can't desire for change without being aware of this. देखिए this is because the way we live today is influenced by the past. हम लोग जो जी रहे हैं आज वो पास्ट इन्फ्लुएंस्ड है। We can not desire for change without being aware of this. बिना जाने हुए, बिना बुझे हुए इसमें कोई चेंज हम लोग अपने आप से नहीं कर सकते हैं। जैसे कोई, कोई प्रथा अगर चलते आ रहा है तो हम लोग उसको चलते देने जा रहे हैं, कभी उसमें चेंज नहीं करते बिना जाने हुए, क्योंकि डरते हैं हम लोग चेंज, चेंज करने से कोई दिक्कत ना हो जाए। In the same way it is only through a democratic politics. उसी तरह अगर एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स होगा, लोकतांत्रिक हमारा राजनीति होगा, तो का कार्य चलेगा, तभी जाकर के हम लोग ऐसा आशा कर सकते हैं या ऐसा सोच सकते हैं कि जो भी हमें रियल लाइफ में चाहिए वो सब अचीव हो पाएगा। अगर लोकतांत्रिक राजनीति जो है अच्छा तरीके से काम करेगा तभी हम लोग ऐसा सोच सकते हैं कि जो हम अपने जीवन के लिए सोच रहे हैं वो सब पूरा हो पाएगा। क्योंकि आप सोच रहे हैं कलेक्टर बनना और कलेक्टर का जो है पोस्टिंग अब वैकेंसी ही नहीं निकले, कलेक्टर बन पाइएगा? तो आप जो सोच रहे हैं इसमें क्या है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का होना चाहिए कि आपका एक अधिकार जरूर होना चाहिए कि हाँ क्या आंसर, क्या डिसीजन लिया जा रहा है, क्योंकि आपको गवर्न किया जा रहा है, तो क्या आपके लिए डिसीजन अच्छा होना चाहिए, इसमें आपका जरूर मत होना चाहिए, ठीक है। अगला टॉपिक है what DEVELOPMENT promises. DEVELOPMENT जो है क्या प्रॉमिस करता है, ये कि डिफरेंट पीपल डिफरेंट गोल। जितना नंबर ऑफ आदमी डिफरेंट होगा उनका अलग अलग लक्ष्य होगा। जैसे कि देखिए, let us try to imagine what DEVELOPMENT और progress like to mean to different person listed in table point one point, ठीक है। टेबल वन पॉइंट वन में जो दिया हुआ है इसमें आप बताइए कि किसका क्या इच्छा हो सकता है। जैसे क्वेश्चन है लैंडलेस रूरल लेबर, जिसके पास लैंड नहीं है वो क्या चाहेगा, उसको अच्छा काम का पैसा मिले, दिहाड़ी अच्छा मिले, उसके बाद क्या इनको ताकि वो ज़मीन खरीद सके, बच्चे को पढ़ा सके, अपना घर चला सके, ठीक है। जो परस्पर परस्पर फार्मर है पंजाब का, वो क्या चाहेगा, उसका क्रॉप और ज़्यादा अच्छा से तैयार हो, ठीक है, उनके बच्चे कहीं सेटल हो जाए अब्रॉड, बाहर जाके कहीं सेटल हो जाए, उनका फैमिली का इनकम और बढ़ जाए।
अगला क्या सोचेंगे ये वाले फार्मर जो कि डिपेंड करते हैं रेन फॉर ग्रोइंग क्रॉप, वो क्या सोचेंगे कि अगला साल अच्छा बारिश हो जाए, इनके लिए DEVELOPMENT का बात यही होगा। अगला साल जो है फसल का दाम कम रहे, उनका जो अनाज हो ज़्यादा अच्छा से कीमत से बिके, ठीक है, इनका बच्चा ठीक से पढ़ पाए, घर में राशन पानी का कमी ना हो, ठीक है। और क्या है, एक rural women from a land owning family, इनका क्या इच्छा होगा कि जो जो भी लैंड है उस पर क्रॉप क्रॉप अच्छा हो जाए, ठीक है, रेन उस समय अच्छा हो, ठीक है, खाने को दिक्कत ना हो, ठीक है। अगला है हमारा an urban unemployed youth, youth मतलब कि जवान, अर्बन मतलब शहरी, अनएम्प्लॉयड मतलब बेरोजगार। वो क्या चाहेगा, उसको रोजगार लग जाए, ठीक है। DEVELOPMENT उसके लिए क्या होगा, जो उसको रोजगार लग जाए, ठीक है, खाने को दिक्कत ना हो, सेफ माहौल हो, जहाँ काम करने जाता है सेफ माहौल मिले, ठीक है, उसका वर्किंग एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ये सब हो जाएगा। एक boy from rich urban family, जो रिच अर्बन फैमिली से वो क्या चाहेगा, वो जो मन चाहे वो करे, मॉडलिंग करे, ठीक है, अब्रॉड जाके पढ़े, पैसा उड़ाए, बड़े बड़े होटल में खाना खाए, दो दो तीन तीन लग्जरिया गाड़ी हो, पर डे एक गाड़ी बदले, ठीक है। A girl from a rich urban family क्या चाहेगी, उसको जो फ्रीडम मिला है उसका इस्तेमाल करे, बाहर जाकर अब्रॉड पढ़े, फैशन डिजाइनिंग मन है वो करे, या फिर जो भी इच्छा हो क्या होगा, ये सब एस्पिरेशन डिजायर को ही DEVELOPMENT बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा वैली से कोई आदिवासी हो तो क्या क्या इच्छा होगा, वोटिंग में अधिकार मिले, इक्वल राइट मिले, भेदभाव न किया जाए, डिस्क्रिमिनेटरी नहीं हो, और खाने को मिले, रहने को साधन मिले, इसका मत हो, अधिकार हो, बोलने का शैली हो, ठीक है। इन सब का देख रहे हैं क्या कि what are the aspiration, क्या इनका aspiration same, what are their aspiration, सबका सबका एस्पिरेशन अलग अलग है। You will find that some columns are partially filled, कुछ कॉलम में अपने आप फिल्ड किया हुआ है। ट्राई टू कंप्लीट, तो कंप्लीट तो कर लिया हमने, ठीक है। इसे में क्या समझ में आया, having filled table 1.1 let us now examine it. Do all these person have same notion of development? क्या सभी की जो DEVELOPMENT का नोशन यानी कि जो सोच था या DEVELOPMENT के प्रति जो, जो इनका प्रोग्रेस के प्रति जो सोच था, क्या वो सही सेम था सबका? नहीं था, बिल्कुल नहीं था। Most likely not. Each one of them seeks different things, सबका अलग अलग मांग था, अलग अलग चाह था। They seek things that are most important for them, वो वही चीज़ की इच्छा रखते थे जो उनको ज़्यादा जरूरत है, सबसे ज़्यादा जरूरत है। That is which can fulfil their aspiration और डिजायर, जो कि उनका इच्छा और उनके मनोरथ को पूरा कर सके। In fact at times two person और ग्रुप्स एट पर्सन में सीक डिफरेंट थिंग्स। एक समय पर ऐसा हो सकता है कि दो या दो से अधिक पर्सन सेम चीज, मतलब कि ऐसा चीज को सीख करे कि एक दूसरे के लिए कन्फ्लिक्टिंग हो जाए। मतलब ये ये वाला चाह रखे इसका घर में आग लग जाए और ये वाला चाह रखे किसी घर में आग लग जाए, तो क्या दोनों का बात कन्फ्लिक्टिंग है कि नहीं? ठीक है, DEVELOPMENT इसके लिए यही हो कि इसके घर में आग लग जाए, भाई गलत बात है ना फिर। A girl expected as much as freedom as opportunity as her brother, एक लड़की को कैसा फ्रीडम चाहिए, जैसा अपॉर्चुनिटी उसके भाई को मिलता है वैसा फ्रीडम उसको भी चाहिए। And that he also share in the household, और उसका भाई जो है उसके घर के कामों में भी हाथ बटाए। Her brother may not like this, उसका जो भाई है वो बात पसंद नहीं कर सकता है। यानी कि जो दो का DEVELOPMENT, लड़की का DEVELOPMENT जो था भाई के लिए क्या था, वो DEVELOPMENT का काम नहीं था, दोनों का बात कन्फ्लिक्टिंग हो गया, ठीक है। सिमिलरली उसी तरह से टू गेट मोर इलेक्ट्रिसिटी, हमें चाहिए ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी किसको, इंडस्ट्रियलिस्ट को, यानी कि उद्योग, उद्योगपति को। मे वांट मोर डैम, अब ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो ज़्यादा डैम बनवाना पड़ेगा। But this may submerge the land and disrupt the lives of people who are displaced. जो लोग वहाँ से हटेंगे, बांध बन रहा होगा उसमें हटेंगे, उनका तो लाइफ डिस्प्लेस हो गया, उनका जो घर था वो टूट गया, लैंड सब डूब गया सब उस समय। सच एज ट्राइबल, जिनका जैसे कि आदिवासी, they might resent this and may prefer small check dams and tanks to irrigate their land. वो लोग चाहेंगे कि इसको ख-, रोक दिया जाए, अपने खेती करने के लिए चेक डैम, छोटे छोटे डैम, टैंक्स का इस्तेमाल किया जाए ताकि पानी पटा सके अपने खेतों में, बांध को नहीं बनने दिया जाए, है कि नहीं। अगला क्या है, इनकम एंड अदर गोल। तो यहाँ से हमें क्या समझ में आया, सॉरी यहाँ पे क्या है, सो यहाँ से दो बात क्लियर हुआ कि वन डिफरेंट, पहला बात क्या क्लियर हुआ, different person can have different development goal, हर आदमी के लिए DEVELOPMENT गोल अलग अलग होगा, पहला बात। दूसरा बात क्या हुआ, what may be development for one, जो एक के लिए, एक के लिए जो DEVELOPMENT होगा may not be development for other, हो सकता है कि दूसरे के लिए DEVELOPMENT की बात ना हो। It may even been destructive for other. जैसे देखिए इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए क्या था, बैंड, डैम बनना जरूरी था, लेकिन वही आदिवासी के लिए चाहे रूरल जो वहाँ पर रह रहे थे उनके लिए क्या था, वो दिक्कत था, क्योंकि वहाँ से देखिए एक्वेटिक लाइफ भी दिक्कत होगा उससे, जिनका बना बनाया घर है वो हटना पड़ेगा, उनका जो लैंड है वो डूब जाएगा पानी में, है कि नहीं। तो ये सभी जो है क्या है, कन्फ्लिक्टिंग बात है, ठीक है। आगे हमारा क्या है, आगे हमारा टॉपिक है income and other goals. Income and other goal के बारे में बात करें तो क्या देखिए, if you go to table 1.1 again you will notice one common thing. एक चीज़ आप जरूर गौर करिएगा, क्या गौर करिएगा, what people desire are regular work. लोग क्या चाहते हैं, रेगुलर वर्क चाहते हैं, बेटर वेजेज यानी कि बेटर मजदूरी चाहते हैं, and decent price of their crops on other product they their produce. जो भी वो प्रोड्यूस करते हैं, जो भी, जो भी फसल वो उगाते हैं उसका अच्छा कीमत मिले, दाम मिले उनको। In other word they want more income. सब कहने का मतलब क्या है, सभी तरीके से उनको कहना क्या है, DEVELOPMENT का अर्थ क्या है कि उनका इनकम ज़्यादा से ज़्यादा हो, ठीक है। Beside seeking more income, income के अलावा one way और the other people also seek, सिर्फ इनकम के अलावा नहीं काम चलता, इनकम, इनकम के अलावा क्या चाहिए, इक्वल ट्रीटमेंट चाहिए। मान लीजिए कि आप गार्ड है किसी कंपनी में, कहीं मतलब नहीं है कि आपसे जो भी है आपको एक थप्पड़ मार के चला जाए, ऐसा नहीं ना। फ्रीडम, आज़ादी चाहिए कि आपको इतना आज़ादी जरूर हो कि आप बाथरूम करने में चले जाइए, नहीं कि आपको वहीं पे खड़े रहना है तो खड़े रहना है, जब तक आप ड्यूटी में है बाथरूम वगैरह में नहीं जाना है, ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। सिक्योरिटी आपको मिलना चाहिए, ये नहीं कि आप गार्ड है और आपको रख तिजोरी का गार्ड बना दिया गया, जो भी आएगा ठोक के चल जाएगा, आपको ऐसा नहीं होना चाहिए। रिस्पेक्ट फॉर अदर, आपके लिए रिस्पेक्ट होना चाहिए और आप भी दूसरे की रिस्पेक्ट करेंगे। दे रिसेंट डिस्क्रिमिनेशन, और उसमें कोई भेदभाव ना होगा। All these are important goals, in fact in some cases these may be more important than income. Income से ज़्यादा ये सब बात इंपॉर्टेंट रखता है कि हम जहाँ काम करने जा रहे हैं क्या वहाँ मुझे सिक्योरिटी मिलेगी, क्या मुझे वहाँ रिक्वेस्ट रिस्पेक्ट मिलेगा, क्या मुझे वहाँ इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगा, क्या वहाँ डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं किया जाएगा मेरे साथ, ठीक है।
तो क्योंकि मोर इनकम है मोर कंजम्पशन होगा, because material goods are not that all you need to buy live. जीने के लिए सिर्फ सिर्फ सामान ही जरूरत नहीं है, मनी और material thing that one can buy with it, मतलब मनी से ही आप मटेरियल खरीद सकते हैं, is one factor on which our life depend, जिससे कि हमारा लाइफ डिपेंडेंट है। But the quality of our life also depend on non material things mentioned above. लेकिन हमारा जीने का जो शैली है, जीने का जो क्वालिटी है, वो भी चेंज होता है किससे, जो भी नॉन मटेरियल बात हमने किया, जैसे सिक्योरिटी हो गया, फ्रीडम हो गया, इक्वल ट्रीटमेंट हो गया, इसके बिना लाइफ का कोई मकसद नहीं है कि लाइफ है और इज्जत नहीं है उसमें, ठीक है। If it is not obvious to, अगर आपके लिए ऑब्वियस बात नहीं है, then just think of a role of your friend in your life. तो आप अपने दोस्त का रोल सोचिए कि आपके जीवन में क्या है। You may desire their friendship, आपको इच्छा हो सकती है उसके फ्रेंडशिप की। Similarly there are many thing that are not easily measured, इसी तरह ऐसा बहुत सी चीज़ है जिनको कि मापा नहीं जा सकता है, but they mean a lot, लेकिन उनके उसका महत्व आपके लिए बहुत ज़्यादा है। जैसे कि दोस्ती को आप नाप नहीं सकते हैं, लेकिन दोस्ती का महत्व आपके लिए बहुत ज़्यादा है। These are often ignore, लेकिन इसको कभी कभी इग्नोर भी कर दिया जाता है, है कि नहीं। अगला बात क्या है, however it will be wrong to conclude that what can not be measure is not important. लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत है कि जिसको मापा नहीं जा सकता है वो सब जो है इंपॉर्टेंट नहीं है। मान लीजिए दोस्ती को आप नहीं नाप सकते, लेकिन दोस्ती कितना इंपॉर्टेंट है समझ रहे हैं ना। कंसिडर अनदर एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल समझिए कि if you get a job in a far off place, आपको बहुत दूर एक जॉब मिला, बिफोर एक्सेप्टिंग it, आप जॉब से बिना इनकम पूछे पहले आप क्या पता कीजिएगा कि क्या वहाँ पे फैसिलिटी है आपके फैमिली के रहने का, क्या वहाँ वर्किंग एटमोसफेयर है, क्या अपॉर्चुनिटी सीखने का कोई साधन है, क्या वहाँ का, in case of job, in another case a job may give you less pay but may offer regular employment that enhance your sense of security. अगर आपको ऐसा जॉब मिले जो वेतन तो कम दो लेकिन आपको तीस के तीस दिन काम करने के लिए बुलाए, ठीक है, आपको सिक्योरिटी दे, वो ना अच्छा है। मान लीजिए कि दो दिन कंपनी खुला रहे, आपको पाँच सौ पाँच सौ का पत्ती दे दिया, हज़ार रुपये कमा लिए, लेकिन दस दिन कंपनी बंद कर दिया हर महीने में। एक कंपनी जो है दो दो सौ का महीना, दो दो सौ का रोज़ दे रहा है और तीसों दिन काम चला रहा है, तो यहाँ से देखिए कितना आएगा आपको, आएगा दस हज़ार रुपया, यहाँ से कितना आएगा साठ हज़ार रुपया आएगा, ठीक है, समझ गए नहीं समझ गए? तो ये सब इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। इन अदर केस समझ गए, another job however may have offer high pay but no job security and also leave no time for your family. मान लीजिए कि ऐसा कोई जॉब मिले जिसमें कि आपको बहुत सारा पैसा तो दे, जॉब का सिक्योरिटी भी दे, लेकिन सॉरी जॉब को सिक्योरिटी नहीं दे और आपको कोई टाइम नहीं दे आपके फैमिली के लिए, this will reduce your sense of security and freedom. इससे क्या होगा, आपको आज़ादी छीन जाएगी आपकी और आपकी सिक्योरिटी छीन जाएगी। तो क्या आप ऐसा जॉब, ऐसा जगह काम करना चाहिएगा? बिल्कुल नहीं करना चाहिएगा। इसीलिए सिमिलरली उसी तरह से for development people look at mix of goals. Development के लिए जो आदमी है मिक्स ऑफ गोल चुनता है, यानी किसी को सिर्फ इनकम ही नहीं, इनकम के अलावा बहुत कुछ देखता है, जो कि हमने नॉन मटेरियल बात अभी किया आपके सामने, वो सभी देखता है। जैसे कि आपका इक्वल ट्रीटमेंट हो गया, वर्क इन्वायरमेंट हो गया, टाइम हो गया, टाइम मैनेजमेंट हो गया, कितना घंटा टाइम करना है, वेज देखता है, ठीक है।
It is true that if women are engage in paid work, अगर वुमेन जो है पेड वर्क में इंगेज होगी, their dignity in the household and society increases, उनका जो, उनका जो डिग्निटी है हाउस होल्ड में या सोसाइटी में वो बढ़ जाएगा, ठीक है। However it is also the case that if there is respect for women there would be more sharing of house work and a greater acceptance of women working outside. अगर जो है वुमेन का रिस्पेक्ट बढ़ेगा तो उनको क्या है, क्या है हाउस वर्क के शेयरिंग में कम से कम, सॉरी, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेप्टेंस मिलेगा और वुमेन जो है बाहर के बाहर जाके काम कर सकते हैं। A safe and secure environment में also allow more women to take up a variety of jobs and run the business. एक सेफ और सिक्योर माहौल दीजिएगा तो औरत लोग को भी वैरायटी ऑफ जॉब्स ऑफर करने का, लेने का मौका मिलेगा या बिजनेस को चलाने का, ठीक है। Hence the development goals that people have not only about their better income but also about their important things in life. इसीलिए DEVELOPMENT गोल जो है पीपल का वो सिर्फ और सिर्फ मनी नहीं बल्कि और भी इंपॉर्टेंट थिंग्स है जो कि लाइफ में जरूरी है, ठीक है। अगला क्या है, नेशनल DEVELOPMENT. वो क्या देखिएगा, if as we seen है, as, as we have seen above, individuals seek different goals, their notion of national development is also likely to be different. हम अभी जानते हैं हर एक आदमी का अलग-अलग डिफरेंट गोल है, तो उनको नेशन के प्रति जो उनका जो, जो भी कर्तव्य होगा या नेशन के प्रति जो भी इच्छा होगा वो भी हो सकता है कि अलग हो, ठीक है। Discuss among yourself on what India should do for development. Sorry, discuss कीजिए ऐसा कोई बात जिससे कि इंडिया डेवलप हो सके। और तो हो सकता है कि मेरा मानना हो कि इंडिया डेवलप होगा in the field of technology, किसी और का मानना हो India develop in the field of education, किसी और का मानना हो कि India would develop in the field of trade, किसी और का मानना हो India would develop in the field of communication. तो सबका क्या होता है अलग अलग जो होता है, जो होता है सोच हो सकता है, ठीक है। Most likely you find that different student in the class have a different answer to the above question. In fact you might year so आप अपने से भी सोच सकते हैं बहुत सारे आंसर, ठीक है। You, you might yourself think of many different answer, not to be too sure of all of any of these, ठीक है। It is very important to keep in mind that, ये बात इंपॉर्टेंट बहुत है याद में ध्यान में रखना कि different could, different person could have different as well as conflicting notion for country development. Country के DEVELOPMENT के लिए भी हर एक आदमी का सोच जो है कॉन्फ्लिक्टिंग कभी-कभी हो सकता है। मान लीजिए किसी की इच्छा हो कि बगल वाले जो हमारे <clears throat> हमारे बेटे हैं, मतलब पाकिस्तान जो भी है, उनको उड़ा देने हैं, एक दिन में हम प्रधानमंत्री बनेंगे तो पाकिस्तान को उड़ा देंगे, भाई उसके प्रति आपका देश है कितना घाटा होगा, क्या क्षति होगा, आपको वो भी तो देखना है ना। यानी कि आपका जो सोच है हो सकता है कि आपको देश के बाकी बहुत जनता को अफेक्ट कर दे, ठीक है। ये सब देखना पड़ता है, ठीक है।
However can all the idea be considered equally important, क्या सभी आइडिया जो है इक्वली इंपॉर्टेंट रखता है क्या? और if there are conflicting how does one decide, अगर बात जो है कॉन्फ्लिक्टिंग आ जाए तो कैसे डिसाइड किया जाएगा? What would be a fair and just path for all, इसके लिए एक अच्छा रास्ता क्या होगा? We also have to think whether there is a better way of doing thing, क्या इस काम को करने के लिए कोई अच्छा तरीका है क्या? Would the idea benefit a large number of people और ओनली अ स्मॉल ग्रुप, क्या जो आइडिया आप बताइएगा उस नेशन के लिए क्या वो बहुत लोगों को अफेक्ट कर रहा है या कुछ लोगों को स्मॉल ग्रुप को फायदा दे रहा है? National DEVELOPMENT means thinking about this question. तो नेशनल के DEVELOPMENT का जो भी निर्णय लिया जाएगा इन सब क्वेश्चन को ध्यान में रख के लिया जाएगा कि क्या इसे बहुत सारे लोग को प्रभावित हो रहे हैं कि नहीं, इनसे फायदा हो पा रहा है कि नहीं, ठीक है। अगला है हमारा how to compare different countries और स्टेट। आप डिफरेंट कंट्री को डिफरेंट स्टेट को कैसे कंपेयर कीजिएगा उसके बारे में क्या देखिए। You might ask if DEVELOPMENT can mean different things, how can some countries are generally called developed and other country are under developed. अगर DEVELOPMENT का मीनिंग जो है अलग अलग है अलग अलग थिंग के लिए, तो आप कैसे कह सकते हैं कि कोई कंट्री जो है डेवलप्ड है या कोई अंडर डेवलप्ड है? Before we come to this question let us consider another example, another question. एक और क्वेश्चन लेते हैं इससे पहले किस क्वेश्चन पे आए। क्वेश्चन क्या है कि when we compare different things they could have similarity as well as differences. हम जब भी किसी चीज, दो चीज़ को कंपेयर करते हैं उनमें कुछ समानता और कुछ में कुछ भिन्नता भी हमें दिखाई देता है। Which aspect do we use to compare them, हमें उसमें किसमें से क्या चाहिए, आप किस एस्पेक्ट से कीजिएगा। Let us look at the student in the class itself. आप क्लास में बच्चे को देखिए। How do you compare different student, आप डिफरेंट स्टूडेंट को कैसे कंपेयर कीजिएगा? या तो आप कर सकते हैं हाइट के बेसिस पे, या हेल्थ, या टैलेंट, या इंटरेस्ट, या मैथ लवर, या केमिस्ट्री लवर, या फिजिक्स लवर, हिस्ट्री लवर, ऐसा कर सकते हैं classify. The healthiest student may not be most studious one, जो, जो अच्छा खासा हेल्दी स्टूडेंट होगा हो सकता है वो पढ़ने में अच्छा ना हो, ठीक है। The most intelligent student may not be friendly student, जो सबसे इंटेलिजेंट स्टूडेंट होगा हो सकता है कि वो दोस्ती यारी वाला ना हो, ठीक है। So how do we compare student, तो हम लोग स्टूडेंट में कैसे कंपेयर करेंगे कि कौन अच्छा है कौन खराब। The criterion we may use depend on purpose of comparison, आप किस बेसिस के लिए कंपेरिजन कर रहे हैं उसके हिसाब से कंपेरिजन का जो लिस्ट अच्छा लगेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप फुटबॉल खेलने के लिए चुन रहे हैं तो आप सबसे लंबा लंबा को चुनिएगा, ठीक है। आप जो है चेस खेलने के लिए चुन रहे हैं तो आप सबसे तेज तेज बच्चा को चुनिएगा, है कि नहीं। तो डिपेंड करता है कि आप किस मकसद के साथ, किस पर्पस के साथ कंपेरिजन कर रहे हैं, तब जाके आपको अलग क्राइटेरिया मिलेगा। We use different criterion to choose a sport team और डिबेट टीम। एक डिबेट टीम के लिए अलग चुनना पड़ेगा, म्यूजिक टीम के लिए अलग, स्पोर्ट टीम के लिए अलग, पिकनिक के लिए अलग। Still if for some purpose we have to choose the criterion for all round progress of children in the class, how shall we do it? और हमें पूरा के पूरा साल का यानी कि ऑलराउंड प्रोग्रेस चाहिए, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सब स्टूडेंट का एक अलग सूची तैयार करना होगा जिसमें कि सारा इंटरेस्ट के बारे में लिखा हुआ हो, ठीक है। Usually, usually we take one और more important characteristic of person and compare them based on their characteristic. हम लोग एक या एक से अधिक कैरेक्टरिस्टिक का इस्तेमाल करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक का इस्तेमाल करते हैं आदमी को आइडेंटिफाई करने के लिए। Of course there can be different about what are important characteristic that should from the basic of conversion. हो सकता है कि ये बात जरूर पूछने आपके मन में होगा कि क्या इंपॉर्टेंट बेसिक मान के चलें, क्या क्वेश्चन पूछे, इंपॉर्टेंट क्या बेसिस है, ठीक है। तो हो सकता है वो फ्रेंडलीनेस हो एंड स्पिरिट ऑफ कोऑपरेशन, सहयोग करने का जो इच्छा हो वो वाला, क्रिएटिविटी हो सकता है, कितना मार्क्स आया, ये मार्क्स सिक्योर कितना किया, इस पर कंपेरिजन कर सकते हैं, ठीक है। This is true for DEVELOPMENT too. DEVELOPMENT के लिए ये बात सच है क्या कि फॉर कंपेयरिंग कंट्री, कंट्री को कंपेयर करने के लिए their income is considered to be one of the most important attribute. उनका जो इनकम है उसको मोस्ट इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट माना जाता है। Country with higher income are called developed country and with lower income and less income are called under developed country. समझ में आया? This is based on the understanding that more income means more of all the things and human being need. देखिए अगर कंट्री ज़्यादा रिच है इसका मतलब क्या है, वहाँ के हर एक आदमी के पास इतना पैसा है कि अपने नीड अपने जरूरतों को पूरा कर सके, ठीक है। Whatever people like and should have, जो भी उनको चाहिए पसंद हो वो उनके पास हो जाए। They will be able to get with greater income, क्योंकि उनके पास ज़्यादा इनकम है इसलिए वो ले पा रहे हैं। So greater income itself is considered to be the one of, one of the important goal. एक इनकम जो होता है वो भी एक इंपॉर्टेंट गोल माना जाता है। Now what is the income of a country, एक कंट्री का क्या इनकम है वो क्या होता है बताते हैं। Intuitively the income of the country is the income of all the student of the country, this gives us the total income of the country. पूरे साल, पूरे सालाना हर एक आदमी का कितना आय है सभी मिला के क्या होता है, कंट्री का टोटल इनकम होता है। However for comparison between countries, country compare करना हो, total income is not such a useful measure. Total income जो है एक यूजफुल मेजर नहीं है, since countries have different population, क्योंकि कंट्री का डिफरेंट पॉपुलेशन है, कोई बहुत छोटा है तो कोई बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कोई बहुत बड़ा है। Comparing total income will not tell us what an average person is likely to earn. पूरा कंपेयर करेंगे टोटल, टोटल से तो पता नहीं चलेगा कि एक आदमी कितना कमा रहा है, ठीक है। Are people in one country better off than other in different country. हो सकता है कि जो अंडर डेवलप्ड हो उसमें क्या आदमी का जो है ज़्यादा अच्छा सैलरी हो, ज़्यादा अच्छा वर्क हो, और जो डेवलप्ड है उसमें का नहीं हो, ठीक है। Hence we compare the average income which is the total income of the country divided by its total population and the average income is also called per capita income. इसलिए हमने क्या निकालना होता है, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम निकालना होता है, जिससे कि पता चले हमें कि सबका एक एवरेज इनकम क्या है, वो क्या होता है, एवरेज इनकम क्या होता है, टोटल इनकम, जो भी इनकम आपका हुआ सो Income divided by total population, ठीक है। इससे क्या होगा कि पर व्यक्ति कितना इनकम है वो हमें समझ में आ जाएगा। In World Bank report brought out by the World Bank, this criterion used in classifying country. World Bank report के अनुसार वर्ल्ड बैंक जो बनाता है उसमें इसी क्राइटेरिया पर कैपिटा इनकम को इस्तेमाल करके कंट्री को अरेंज किया गया है। ऐसा बताया गया है कि कंट्री जिसका पर कैपिटा इनकम बारह हज़ार छप्पन डॉलर से ऊपर हो उसी को बोलते हैं हम लोग रिच कंट्री, और जिसका पर कैपिटा इनकम नौ सौ पंचानवे डॉलर से लेस हो उनको बोलते हैं low income country. India come in the category of low middle income country. India आता है लो मिडिल इनकम कंट्री में because इसका पर कैपिटा इनकम जो है वो 1820 पर एनम है, हर सालाना 1820 डॉलर, ठीक है। The rich countries including countries of Middle East, जो भी कंट्रीज मिडिल ईस्ट में आते हैं उन सभी धनी मनी कंट्री माने जाते हैं। And criterion other small country are generally called develop country. और बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे कंट्री भी हैं जिनको भी डेवलप, जो कि डेवलप्ड खुद भी जो कि डेवलप्ड हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए एवरेज इनकम जो होता है ना, पूरा एग्जैक्टली बात नहीं बताते, because average income is useful for comparison, it does not tell us about how the income is distributed among the people. देखिए यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको क्या समझ में आ रहा है, देखिए कंट्री ए है कंट्री बी है, इसका एवरेज निकालिएगा तो करीब करीब दोनों का एवरेज सेम आएगा। यहाँ के देखिए एक आदमी को 500 मिला, एक आदमी को अड़तालीस हज़ार, डिफरेंस कितना का है, साढ़े सैंतालीस हज़ार का डिफरेंस। यहाँ मिला है पंचानवे सौ, यहाँ मिला साढ़े दस हज़ार, यहाँ अंठानवे सौ, यहाँ दस हज़ार। तो यहाँ पे क्या है, बहुत माइनर माइनर डिफरेंस है किसका, वेजेस का, यानी कि कमाई का बहुत कम एवरेज है। हो सकता है कि इसको 500 मिला है, इसको अड़तालीस हज़ार मिला है। देखिए कितना का डिफरेंस है, 47,500 का डिफरेंस है। इसको डिफरेंस नहीं मेजर डिफरेंस बोलते हैं। इसलिए आप एवरेज इनकम निकालिएगा तो क्या आएगा, इन सभी आदमी का जो आएगा आपका एवरेज इनकम वो आएगा दस हज़ार पर मंथ। क्या दस हज़ार पर मंथ सभी कमा रहे हैं क्या? नहीं कमा रहे, पाँच सौ रुपये कोई कमा रहा है तो, तो इससे क्या होगा, ये हमें अच्छा तरीका का रिजल्ट नहीं देता है। कौन, एवरेज इनकम, ठीक है। अगला बात करते हैं income and other criteria. Income के अलावा क्या क्राइटेरिया होता है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए क्या होता है कि when we look at individual aspiration and goal, जब हम, जब भी हम लोग एक सिंगल आदमी के एस्पिरेशन या गोल की बात करें, we found that people not only think of better income, people जो है सिर्फ और सिर्फ बेटर इनकम ही नहीं, but also have goals in such as security, respect for other, equal treatment, freedom in mind. Similarly when we think a region और a nation, we may beside average income think of other equally important attribute. Important attribute जो भी है उसके बारे में सोचना बहुत जरूरी है। जैसे कि what could be this attribute be, ये सब एटीट्यूड जो है, एट्रीब्यूट जो है क्या क्या है समझिएगा। Let us examine with through an example. इसको शुरू करते हैं हम लोग एग्जांपल के थ्रू। वो क्या है, देखिए क्या है कि in table 1.3 give the per capita income Haryana, Kerala and Bihar. Haryana, Kerala और बिहार का पर कैपिटा इनकम दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए क्या है, इसे क्या समझ में आता है कि पर कैपिटा इनकम जो है हरियाणा का ज़्यादा है, फिर केरला का, फिर बिहार का है, ठीक है, यहाँ समझ लीजिए। अच्छा, तो let us exact mean, exactly mean क्या है इसका समझते हैं। Let us ignore what is complicated term, exactly mean समझते हैं। रफली कह सकते हैं कि we can take it to be be the per capita income of the state. We find that the three Haryana has the three Haryana has the highest per capita income, जो तीन है उनका हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम है हरियाणा में। And Bihar is the bottom, Bihar सबसे नीचे आता है उस तीनों में। This means that on an average, on an average person in Haryana earn one thou-, one lakh sixty thousand thirty four rupee in one year, whereas an average person in Bihar earn only thirty one thousand four hundred fifty four rupee in one year, ठीक है। So if per capita income were to be used as a major DEVELOPMENT, अगर पर कैपिटा इनकम का इस्तेमाल करेंगे, Haryana will be considered the more developed and Bihar at least developed state by the three, तीनों में। और इसका इनकम की सिर्फ बात करें पर कैपिटा इनकम की, तो जो आपका हरियाणा है वो ज़्यादा डेवलप्ड है बिहार से। Now let us look at the certain other data pertaining to the state. अब तीन अलग डाटा के बारे में पढ़ते हैं। पहला है आपका इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। वो क्या होता है कि एक साल पूरने से पहले जितना बच्चा का डेथ हो जाता है, यानी पहला बर्थडे मनाने से पहले, वही लिखा हुआ है कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होता है, आईएमआर बोलते हैं, indicate that number of children that die before the age of one year as a proportion of thousand live children born in that particular year. उस ईयर में जितने हजार बच्चे पैदा लिए हैं उन सभी का प्रोपोर्शनल क्या करते हैं हम लोग, इतने ऐसे भी बच्चे हैं जो कि एक साल के एज पुरते पुरते मर गए हैं, उनकी बात करें तो हरियाणा में तैंतीस हैं, केरला में दस, बिहार में अड़तीस, ठीक है। अब बात करते हैं लिटरेसी रेट, यानी कि साक्षरता। साक्षरता दर क्या है, देखिए literacy rate measure the portion of literate population in the seven and above age group. सात या सात से ऊपर के ग्रुप में कितने आदमी जो है वो शिक्षित हैं, इसे बोलते हैं लिटरेसी रेट। इसमें देखा गया कि केरला सबसे आगे चला गया, उसके बाद आपका हरियाणा है, उसके बाद आपका बिहार है। अगला है हमारा नेट अटेंडेंस रेशियो। वो क्या है कि नेट अटेंडेंस रेशियो क्या होता है, total number of children of age group चौदह एंड पंद्रह, चौदह और पंद्रह साल के ऐसे ही बच्चे जो अटेंड करते हैं percentage of total number of children in same age group, ठीक है, अटेंडिंग करते हैं सभी स्कूल को, ठीक है, percentage of total number of children in the same age group, उस एज ग्रुप जितना, जितना भी बच्चे हैं उन सभी का परसेंटेज को क्या बोलते हैं हम लोग, नेट अटेंडेंस रेशियो। तो वो तीनों देखे तो क्या समझ में आया, इन तीनों में जो है केरला सबसे ज़्यादा अच्छा अच्छा जो है प्रूव कर रहा है अपना, इसमें तिरासी सबसे ज़्यादा, चौरानवे सबसे ज़्यादा, दस सबसे कम, लेकिन फिर भी दो का अटेंडेंस अच्छा है, ठीक है। अगला समझते हैं तो what does this table to, इस टेबल से आप क्या समझते हैं, the first column table shows that in Kerala about thousand children born बारह die before completing one year of age. आप इसे समझ में आया क्या, केरला में हजार जो बच्चे जन्म लेते हैं उसमें से बारह बच्चे जो हैं जन्म लेने के एक साल से पूरे से पहले मर जाते हैं, ठीक है। Children die within one year of birth was six thirty six. Haryana में क्या देखा कि बर्थ लेने के जन्म से एक, एक साल पहले तक जो है छत्तीस बच्चा वहाँ पे डेथ होता है उनका, ठीक है। On other hand the per capita income of Haryana is more than that of Kerala as shown in table one point three. हमने क्या देखा था, हरियाणा का जो पर कैपिटा इनकम है वो केरला से ज़्यादा था वन पॉइंट थ्री में, ठीक है।
Justify think how dear you are to your parent. सोचिए कि आप कितना इंपॉर्टेंट है आपके पेरेंट के लिए। Think of how everyone is so happy when child is born. सोचिए कितना सब खुश होते हैं जब एक बच्चा जन्म लेता है। Now try to think of the parent who children die before the even celebrate their first birthday. तो आप सोचिए उन पेरेंट का क्या होगा जब उसका बच्चा जो है बिना एक साल का बर्थडे मनाए ही इस दुनिया को अलविदा कह देता है। How painful it must be to this parent, कितना पेनफुल होता होगा, कितना दर्दनाक होता होगा ये पल उनके पेरेंट के लिए। Next, note the year to which the data printed. ये जो डाटा है पर्टेन कहाँ कब किया गया है, it is 2016, 2016 में किया गया, चार साल बीत चुका है। So we are not talking of old time, हमने ज़्यादा पिछले की बात अभी नहीं की है। It is nearly 70 year after independence, सत्तर साल पचहत्तर साल इंडिपेंडेंस के बाद का बात है ये। When our metro cities are full high rise building shopping mall, वहाँ जो मेट्रो सिटीज है वो हाई राइज बिल्डिंग से शॉपिंग मॉल से बढ़ते जा रहे हैं। उस जमाने में भी आज ऐसा हो रहा है कि जो बच्चे जन्म लेते हैं एक साल की आयु से पहले इस दुनिया को छोड़ दे रहे हैं, ऐसा भी हो रहा है, ठीक है। <clears throat> However, is it that the average person in अब पढ़ रहे हैं हम लोग पब्लिक फैसिलिटीज, ठीक है, ये सभी हो गई। अच्छा यहाँ पे रहा, ठीक है। The problem does not end with the infant mortality rate. जो प्रॉब्लम जो है ना सिर्फ और सिर्फ इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट के साथ खत्म नहीं हो रहा है। The last column of table 1.4 shows that about half of the children age over 14 से 15 साल के वो बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, जो कि क्लास 8 के बाद, ठीक है। This mean that if you went to school in Bihar nearly half of your elementary school classes would be missing. अगर आप बिहार में जाते तो आपको अभी तक क्या होता है, क्लास आपका सब कुछ मिसिंग चलता। And those who could have been school are not there, अभी जो स्कूल में स्कूल में होते भी नहीं। If this had happen, अगर आपके साथ ऐसा हुआ रहता <coughs> सॉरी, तो you would not be able to read and what you reading now, तो आप ये सब नहीं पढ़ पाते जो भी आप ये सब पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगला क्या है देखिए यहाँ पे, अगला हमारा पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, उससे पहले पढ़ना है पब्लिक फैसिलिटीज, उसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए क्या है कि how is that the average person in Haryana has more income than the average person in Kerala. कैसा है कि एवरेज पर्सन जो हरियाणा का है उसका इनकम केरला के पर्सन से ज़्यादा है। The reason is money in your packet can not buy all the goods and services that you may need to live. आपको जिंदा रहने के लिए जो भी चीज़ की जरूरत है, सिर्फ पैसा हो आपके पॉकेट में, उससे आप अच्छा इन्वायरमेंट, अच्छा जो है सब चीज़ नहीं कर सकते। जैसे कि income by itself is not completely adequate indicator for material goods and services that citizen are able to use. Income ही सिर्फ एक ऐसा स्रोत नहीं है जिससे कि मटेरियल गुड जो कि सर्विस के लिए जरूरी है इंडियन सिटीजन को, वो यूज में लाए जाए। फॉर एग्जाम्पल <coughs> नॉर्मली बात करें तो your money can not buy free pollution free environment. आपका जो पैसा है एक पोल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट नहीं बदल सकता है। Ensure that you get unadulterated medicine, ना आपको मिलावट का खाना और मेडिसिन से बचा सकता है। Unless you can afford to shift to community that has already has all this thing. तब तक जब तक कि आप ऐसे समाज वैसे समाज में नहीं चले जाते जहाँ पे ये सब डायरेक्टली आपको मिल जाए। Money may also not be able to protect you from infectious diseases. पैसा आपको कोरोना से बचा नहीं सकता है unless the whole of your community take take prevention step. जब तक पूरे समाज आपके लिए एक प्रिवेंशन स्टेप न ले, यानी कि आप मास्क लगाए, दूरी बनाए रखे, तब तक जो है इन्फेक्शन से आपको नहीं बचा सकता है। आप कितने पैसे वाले हो और आप कोई गरीब गया, उसको कोरोना हो गया, आपको छू लिया, तो आप पैसे के पैसे धरे रह जाएंगे, आप, आप प्यारे हो जाएंगे, अल्लाह भगवान ईसा मसीह सबके प्यारे हो जाएंगे, है कि नहीं? Actually for many of the important things in life the best way also the cheapest way to prove that sorry to provide this goods and services collectively. और आपको इंपॉर्टेंस चाहिए लाइफ में, ठीक है, for many of the important things in life, जो भी लाइफ में इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप सबसे आसान तरीका क्या है to provide this goods and services collectively. आप इस गुड्स को सर्विसेज को दोनों को कलेक्टिवली को करें, प्रोवाइड करवाएं। जैसे कि just think with it will cheaper to have collect security for whole locality for, for each house to have own security man. मान लीजिए कि हर एक घर के लिए एक अलग सिक्योरिटी गार्ड लाया जाएगा, क्या वो सस्ता पड़ेगा कि पूरे कॉलोनी के लिए एक दो सिक्योरिटी गार्ड दो या तीन लगा दिए, वो अच्छा रहेगा। तो what if no one other than you in your village your locality is interested in studying, क्या होगा और आपके अलावा कोई और बच्चा तैयार नहीं है आपके गांव से स्कूल जाके पढ़ने के लिए, क्या आपके पिताजी भेजेंगे आपको? बिल्कुल नहीं भेजेंगे, बहुत कम चांस है। Would be able to study, क्या पढ़ पाइएगा? Not unless your parent could afford to send you to some private school elsewhere. जब तक आपके पेरेंट के पास इतना पैसा नहीं होगा कि वो अफोर्ड कर सकें एक प्राइवेट स्कूल को, तब तक आप नहीं पढ़ सकते हैं। So you are actually able to study because many other children also want to study and because many people believe that the government should open schools and provide other facilities so that all children have a chance to study. आप पढ़ इसलिए पा रहे हैं because आपके साथ बहुत कोई पढ़ने जा रहा है और ये उनके पेरेंट ये मानते हैं कि अगर स्कूल भेजेंगे, स्कूल खुलेगा तो प्रोवाइड करेगा उनको बेस्टर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगा, उनको चांस मिलेगा आगे पढ़ने का। इवन now अभी तक बात कर रहे हैं, इन मेनी एरिया, ऐसे एरिया हैं जहाँ पे children particularly girls are not able to go to high school because the government society has not provided adequate facility. चूँकि गवर्नमेंट जो है एक अच्छी तरीके की फैसिलिटी, फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कराई है, ना सिक्योरिटी ना सेफ्टी प्रोवाइड कराई नहीं है, तो ऐसे बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पे अभी आज भी लड़कियाँ हाई स्कूल नहीं जा पाती हैं, ठीक है, मिडिल स्कूल में ही काम चला के रह जाती हैं, समझे। तो फिर हमने क्या पढ़ा कि केरला है जो लो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, केरला के पास जो है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बहुत कम है because it has an adequate provision of basic health and education facilities. Similarly in some state public distribution system functional well. Kerala के पास क्या है, एक एडिक्वेट प्रोविजन ऐसा बनाया गया है जहाँ पे खाना का, न्यूट्रिशन का पूरा ध्यान रखा जाता है, एजुकेशनल फैसिलिटीज फ्री में दी जाती है। और ऐसे बहुत से स्टेट है जैसे कि भारत, बिहार ही हो गया, वहाँ पे public distribution system PDS system के द्वारा खाद पानी बहुत ही कम दामों में दिया जाता है। Health and nutrition status of people of such state is certainly likely to better. और जहाँ पे ऐसा होगा वहाँ पे थोड़ा सा जो स्थिति है वो थोड़ा अच्छा देखने को मिलता है, ठीक है। अगला हमारा ह्यूमन DEVELOPMENT रिसोर्स, ठीक है, वो क्या है देखिए, उससे पहले B M I, body mass index, वो क्या होता है, बॉडी मास इंडेक्स क्या है, ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स इस्तेमाल किया जाता है ताकि आप, क्या आप नरिश्ड हैं, क्या आप कुपोषित हैं, पोषित हैं या माल न्यूट्रिश्ड हैं, आपको बताता है कौन, बॉडी मास इंडेक्स बताता है, ठीक है। कि आप ओवरवेट है, सभी कौन बताता है, बॉडी मास इंडेक्स बताता है आपका, ठीक है। देखिए इसमें पढ़ना क्या है, देखिएगा measure of development for instant human development report के बारे में पढ़ना है क्या, समझिएगा। एच डी आई क्या होता है, ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स जो होता है, H D I rank in above table are out of one hundred nine country in all, ठीक है। Life expectancy at birth denote as name suggested average expected life of length of life of person at time of birth. जन्म से लेकर के मरने तक के बीच का जो लाइफ होता है उसको बोलते हैं हम लोग life expectancy. Per capita income क्या है, per capita income is calculated in dollar for all country so that it can be compared. सबका जो है डॉलर में निकाला जाता है ताकि कंपेयर करने में आसान रहे। It also done in way so that every dollar would buy the same amount of goods and services in any country. तो उसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है ताकि हर एक डॉलर जो है हर एक कंट्री में एक ही तरह का सामान खरीद सके, एक ही तरह का गुड्स सर्विसेज प्रोवाइड करवा सके। ये नहीं कि उस डॉलर का कीमत भारत में तिहत्तर हो जाए और पाकिस्तान में पचासी हो जाए और नेपाल में नवासी हो जाए, फिर तो दिक्कत हो जाएगा ना, ठीक है। तो isn't it surprising that a small country in our neighbourhood, हमारे बगल में जो एक स्मॉल कंट्री है Sri Lanka, is much ahead of India in every respect and big country like our and such a low rank in world. हमारा जो कंट्री है वो लो रैंक वर्ल्ड में है, श्रीलंका जो है हमसे काफ़ी आगे है, काफ़ी अच्छा है। Table one point एक six shows that though Nepal and Bangladesh have low per capita, Nepal और बांग्लादेश जो है जिनका लो पर कैपिटा इनकम भी बहुत लो है, फिर भी they yet they are better than India in life expectancy. Life expectancy के मामले में वो इंडिया से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। Many improvement have been suggested in calculating H D I. बहुत सारे सुधार एच डी आई द्वारा करवाया गया। Many new component have been added, बहुत सारे नया नया कंपोनेंट को ऐड किया गया किनके द्वारा, ह्यूमन DEVELOPMENT रिपोर्ट के द्वारा। By prefixing human to development, सबसे पहले आदमी रहना चाहिए DEVELOPMENT होने के लिए। It has made it very clear that, ये बहुत आसान बना दिया भाषा में, क्या बोला कि what is important development is what is happening to citizen for a country. एक सिटीजन के साथ क्या हो रहा है एक देश में, वही सबसे इंपॉर्टेंट है DEVELOPMENT के लिए। It is the people, their health and their wellbeing that is most important. आदमी इंपॉर्टेंट है, आदमी का स्वास्थ्य इंपॉर्टेंट है, आदमी का स्वस्थ रहना इंपॉर्टेंट है, तभी जाके सब कुछ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Do you think there are certain other aspect that should be considered in measure human development? क्या ह्यूमन DEVELOPMENT रिपोर्ट को बनाने के लिए क्या आप सोच सकते हैं क्या इससे भी अलग कोई रास्ता हो सके, ठीक है। अगला है हमारा सस्टेनेबिलिटी ऑफ DEVELOPMENT. DEVELOPMENT का क्या सस्टेनेबिलिटी है उसके बारे में पढ़ेंगे। देखिए क्या है, suppose for the present that a particular country is quite developed, मानिए कि पर्टिकुलर कंट्री जो है बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, we would certainly like the level of development to go up further for at least to maintain the future generation. हम लोग जो है उसको और धीरे धीरे ग्रो करते रहते हैं ताकि हमारे फ्यूचर जनरेशन जो है वो ज़्यादा डेवलप होते रहे। दिस इज ऑब्वियसली डिजायरेबल, ये बात जो है बिल्कुल सच है। However since the second half of the twenty century a number of scientist have been warning that Present type any level of development are not sustainable. कहने मतलब क्या है, अगर सेकेंड दूस-, दूसरे इक्कीसवीं सदी की बात करें तो हमारे जो बहुत सारे साइंटिस्ट हैं हमें वार्निंग दे रहे हैं कि प्रेजेंट टाइप में लेवल जो है धीरे धीरे जो है सस्टेनेबिलिटी का घटते जा रहा है। इसमें एक बात क्या कही गई है कि we have not inherited the world from our forefather. हमने अपने पूर्वजों से ये जो दुनिया है, ये विश्व है, इसको उत्तराधिकारी के रूप में नहीं लिया है। We have borrowed it from our children. हमने इसे अपने बच्चों के लिए उधार लिया है। जो भी वर्ल्ड है इसको हमने पूर्व अपने उधर उत्तराधिकार में अपने पिता से पाया नहीं है, बल्कि हमने इसको अपने बच्चों के लिए उधार मांगा है। अच्छा, आप क्या देख रहे हैं आप <clears throat> कि भारत में धीरे धीरे ग्राउंड वाटर का लेवल घटते जा रहा है, मिनरल रिसोर्सेज मिल नहीं रहे हैं। तो ground water is example of renewable resources. हम जानते हैं कि ग्राउंड वाटर एग्जाम्पल है रिन्यूएबल रिसोर्सेज का। These resources are replenished by nature as is the case of crop and plant. धीरे धीरे क्या होगा, इसको जो है रिप्लेनिश कर दिया जाएगा। However even these resources may be over use. अगर इस, इस रिसोर्स का, इस रिसोर्सेज का गलत इस्तेमाल किया गया तो सिर्फ रेन होने से तो ग्राउंड वाटर फुल नहीं हो जाएगा। For example in the case of ground water, if we use more than what is being replaced by rain then we would be over using the resources. अगर रिसोर्सेज के पास पाँच लीटर पानी था पहले से, तो अगर आप रेन द्वारा आए पानी से ज़्यादा, रेन से दो लीटर पानी आता और आप चार लीटर पहले से इस्तेमाल कर दिए, तो क्या आपके डिब्बा में घटोतरी मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा, जरूर मिलेगा। अब बात करते हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की, जैसे कि कोल पेट्रोलियम हो गया, are those which will get exhausted after year of use. आप सालाना इसको यूज करेंगे, धीरे धीरे वो खत्म हो जाएगा। We have a fix stock on earth, हमारे पास का एक फिक्स स्टॉक बना के रखा हुआ है, which can not be replenish, जिसको कि आप फर्दर जो है इंक्रीज नहीं कर सकता। We do discover new resources, हम लोग अलग अलग तरीके का रिसोर्स सोच, सोच सकते हैं, जैसे कि सोलर एनर्जी हो गया, हो सकता है हाइड्रोजन का भी इस्तेमाल किया जाए, हीलियम का भी इस्तेमाल किया जाए। तो we have a fix stock on earth which can not be replenish, जो कि धीरे कभी भी हटाया नहीं जा सकता है। New resources in the way add to the stock, नया नया स्रोत जो है उसको जोड़ा जा सकता है। However over time even this will exhaust, लेकिन समय के साथ वो भी धीरे धीरे क्या होगा, नष्ट हो जाएगा, वो भी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। Consequences of environmental degradation do not respect national और स्टेट बाउंड्री। जो भी खतरा जो मंडराएगा हमारे वातावरण पे, खतरा मंडराएगा हमारी धरती पे, तो वो कहीं भी स्टेट या राष्ट्र के बॉर्डर को नहीं देखती कि किसके बॉर्डर में पड़ रहा है नुकसान, ठीक है। This issue is no longer region not national specific. ये जो भी इशू उत्पन्न होगा वो सिर्फ और सिर्फ रीजनल नहीं होगा और ना ही राष्ट्रीय होगा, और फ्यूचर is link together, हमारे इसमें हमारा जो है फ्यूचर इसके साथ जुड़ा हुआ होगा। Sustainability of development is comparatively a new area of knowledge in which scientist, economist, philosopher and other social scientist are working together. सब संरक्षण करना, जो भी हमारा, जो भी <clears throat> हमारे पास बच चुका है जो रिसोर्सेज, उसको संरक्षण करना, इस विषय पे साइंटिस्ट हो गए, इकोनॉमिस्ट हो गए, फिलोसफर हो गए, सोशल साइंटिस्ट हो गए, या फिर वर्क, सब लोग क्या कर रहे हैं, साथ में काम कर रहे हैं ताकि इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार और सेव किया जा सके। In general the question of DEVELOPMENT और progress is perennial. At all time, a member of society and an individual, we need to ask where we want to go, what we wish to become and what our goal are. So the debate of DEVELOPMENT continues. इसलिए मान लीजिए कि हम लोग प्रतिदिन हर दिन जाते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, हमारा गोल जो है वो धीरे धीरे अचीव करने के कगार पर पहुँचते रहते हैं। इसी कारण से ये जो DEVELOPMENT का जो जिक्र है, इसका जो बात है, डिबेट है, इसका जो बहस है वो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता, because इतना सारा बहस है, इतना सारा बात करने को है कि ख़त्म होने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। अब जिन्होंने हमारा study material खरीदा है उनके लिए बात करें, उनके लिए क्या है कि सब कुछ अरेंज करके लिखा हुआ है। DEVELOPMENT क्या होता है, it is the process in which something grows become more mature and advance. ऐसा प्रोसेस जिससे कि कोई चीज़ ग्रो करता है, ज़्यादा से ज़्यादा मैच्योर होता है और ज़्यादा से ज़्यादा एडवांस होता है। DEVELOPMENT का क्या क्या प्रिंसिपल है, different people have different DEVELOPMENT goal. For a landless farmer getting land is DEVELOPMENT, for tribal equal representation in voting is DEVELOPMENT. अगला बात क्या है, DEVELOPMENT for one may not be for other. एक के लिए DEVELOPMENT होगा, हो सकता है दूसरे के लिए ना हो। जैसे इंडस्ट्रीज के लिए डैम बनाना इंपॉर्टेंट था, लेकिन वहीं आदिवासी रहने के लिए वहाँ से वहाँ पे क्या होता है, लोकल कम्युनिटी को दिक्कत होता, एक्वाटिक लाइफ को दिक्कत होता। अगला क्या है, people look at mix of goal. People जो है मिक्स ऑफ गोल चाहते हैं, यानी कि वाइल चूजिंग जॉब, जॉब को चुनने से पहले salary, working hour, number of holiday, all these goals matter, not only salary matter. सिर्फ और सिर्फ सैलरी नहीं बल्कि ये सभी चीज़ जरूरी है। कितना दिन काम करना पड़ेगा, कितने घंटे काम करना पड़ेगा, चाय मिलेगा कि नहीं, खाना आना पड़ेगा क्या, सब कुछ पूछना जरूरी होता है कि नहीं। इंपॉर्टेंट टर्म फॉर कंपेरिजन क्या क्या आता है कि when we compare different things they could have similarity as well as differences, so the result depend upon the purpose of comparing. हम लोग किस कारण से कर रहे हैं कंपेयर, इस पर रिजल्ट डिपेंड करता है, ठीक है। For comparing country their income is considered to be the most important attribute. और हम लोग किसी कंट्री को कंपेयर करना चाहते हैं तो इनकम जो है सबसे इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट माना जाएगा। अगला बात क्या है हमारा, नेशनल इनकम क्या होता है, the sum of income of all citizen of a country is called national income. National income क्या है कि इनकम जो है सभी सिटीजन का जो भी हुआ सभी को बोलते हैं हम लोग नेशनल इनकम। अगला आता है हमारा पर कैपिटा इनकम, वो क्या है <clears throat> कि when national income is divided by the total population of country the result is the per capita income of average income, ठीक है। जब नेशनल इनकम को डिवाइड कर देंगे टोटल पॉपुलेशन से तो हो जाएगा पर कैपिटा इनकम, यानी कि प्रति व्यक्ति आय, ठीक है। वर्ल्ड बैंक की माने तो world world bank also use average income for comparing country. World bank जो है एवरेज इनकम या पर कैपिटा इनकम का इस्तेमाल करता है कंपेयर करने के लिए कि क्या कौन डेवलप्ड है कौन नहीं। अगला हमारा है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीडीपी क्या होता है, देखिए कि sum of all the goods and services produce within a country in an accounting year is known as year domestic product. हमारे घर में जो भी अनाज उगा एक सालों में सभी का प्रोडक्शन को sum of all goods and services को जोड़ेंगे सभी क्या कहलाता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अगला हमारा ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट क्या होता है, देखिएगा देखो हमने एनसीईआरटी में तो ऐसा नहीं बताया ना, लेकिन इंपॉर्टेंट था, इसमें आता है, इसलिए जो बोला था मैंने कि study material जो खरीदेंगे उनको सब कुछ मिलेगा, कुछ नहीं छूटेगा, ठीक है। Sum of all goods and services with value of import and export in accounting year in known as gross national product, यानी कि जीडीपी कितना ग्रॉस, कितना प्रोडक्शन हुआ, plus import plus export is equal to GNP, यानी कि ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अगला है हमारा लिटरेसी रेट, वो क्या है देखिए, the proportion of literacy literate population in the seven and above age group is called literacy rate. अगर सात या सात से वर्ष से ऊपर के आयु के बच्चे पढ़ रहे हैं, अगर उनके पास लिटरेसी रेट है, वो वो पढ़ाई के महत्व जानते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, उसके इस टर्म को क्या बोलते हैं हम लोग, लिटरेसी रेट। अगला टर्म क्या है, पब्लिक फैसिलिटीज में क्या है कि money in our pocket can not buy all the goods and society sorry services that we need to live well. Explain कीजिए, ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछ सकता आपसे कि मनी जो आपके पॉकेट में है वो सब कुछ नहीं खरीद सकता, जो भी हमें ज़रूरत है, हमें जीने के लिए चाहिए, वो सब नहीं खरीद सकता। एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है। जैसे कि pollution free environment, unadulterated food, disease free environment, virus free India नहीं नहीं कर सकता है, हमारे कोरोना कैसे खत्म कर सकता है पैसा, ठीक है। तो we are actually able to use a goods and services because other in the community want to use them. हम जो है यहाँ पे इस्तेमाल कर पा रहे हैं उस चीज़ को क्योंकि बगल अगल वाले भी उसके इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर जो है एक गांव में अगर मान लेते हैं कि किसी एक प्रोडक्ट का, किसी एक कंपनी का कोई चीज़ नहीं बिकता है, तो अगर वही चीज़ कंपनी का बिकता है तो उसको देख के बाकी सभी लोग वही खरीदेंगे, एक्स वाला तो बिकेगा ही नहीं, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि कम्युनिटी क्या कर रहा है उससे करेंगे। मान लीजिए चारों तरफ मातम का माहौल है तो हम अपने दूरा पे डीजे बजा के नाच नहीं सकते, समझे, क्योंकि बगल बगल को देखना पड़ता है। अगला हमारा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस, वो क्या है, और food security system establish by government of India to provide essential items at subsidise rate. Subsidy के साथ सभी जो राशन है उसको बहुत से कम से कम किफ़ायती दाम में देने के लिए एक गवर्नमेंट सरकार का क्या था, एक योजना है, इसका नाम है public distribution system. When PDS shops working in fair manner, people do not face food shortage and starvation. अगर जो है पीडीएस शॉप जो है अगर अपने अच्छे तरीके से काम करे, कोई भी आदमी भूखा नहीं सोएगा, किसी को खाने की कमी नहीं होगी और कोई बच्चा जो होगा भीख नहीं मांगेगा, ठीक है, भूखे नहीं सोएगा, उसी का नाम है स्टार्वेशन, ठीक है। यूनाइटेड नेशनल DEVELOPMENT प्रोग्राम यूएनडीपी क्या बोलता है, it prepare a report of country through average income, education and life expectancy के साथ जो है क्या बनाता है, अपना एक रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट बनाता है। अगला क्या है, बॉडी मास इंडेक्स। वो क्या देखिए कि person who does not get proper nutrition as per weight and height called undernourished. जिन जिन लोगों को उनके हिसाब से न्यूट्रिशन नहीं दिया गया, जिनके हिसाब उनका वेट है हाइट है, उसको बोलते हैं हम लोग अंडर नरिश्ड। बीएमआई क्या बोलता है कि अगर आपका जो बीएमआई कैलकुलेट करके अगर आपका 25 से ज़्यादा आ रहा है मतलब ओवरवेट है, और आपका 18.5 से कम आ रहा है मतलब आप अंडर नरिश्ड है, यानी कि आप कुपोषित है, कुपोषित, ठीक है।
बॉडी मास इंडेक्स निकलता कैसे है? पहले आप क्या कीजिए, अपने वेट को कर लीजिए केजी में और उसको डिवाइड कर दीजिए आपका जो हाइट है ना सेंटीमीटर में उसके स्क्वायर से। हाइट इन सेंटीमीटर के स्क्वायर से डिवाइड करिए और वेट को किलोग्राम रहने दीजिएगा तो हो जाएगा आपका बॉडी मास इंडेक्स आ जाएगा। और जो वैल्यू आएगा वो देखिएगा, अगर 18.5 से ज़्यादा हुआ तो ठीक है, और 25 से कम हुआ तो ठीक है। 18.5 से कम हुआ तो आप कुपोषित हैं, और 25 से ज़्यादा हुआ तो आप ओवरवेट है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग सस्टेनेबल DEVELOPMENT के बारे में। देखिए क्या है, the efficient utilization of resources not only for present but for the future generation in sustainable development. ऐसा इस्तेमाल करना रिसोर्सेज का कि न कि प्रेजेंट बल्कि हमारा फ्यूचर भी इस्तेमाल कर सके, उसी को बोलते हैं हम लोग सस्टेनेबल DEVELOPMENT. जैसे कि कोल पेट्रोलियम, ठीक है। तो we have to use efficiently for present as well future. तो हमें जो इसका इस्तेमाल जो है फ्यूचर और प्रेजेंट को सोच के करना पड़ेगा। So thank you so much, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night, thank you so much. दिन में देख रहे हैं तो गुड बाय, रात में देख रहे हैं तो good night, thank you so much. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, जिसमें लोग बात करेंगे बाकी सभी चैप्टर को सीरीज के बारे में जो आती रहेंगी आपको इस यूँ ही हर चैप्टर का जो है तैयारी शुरू से लेकर के अंत तक एनसीईआरटी के साथ साथ करवाती रहेगी। और आपको study material चाहिए तो आप बोरो कर सकते हैं विद द PayTM नंबर, और you can contact with on with 7488654738। इसमें देखे हैं कि आप नोट्स में जो है काफ़ी एक्स्ट्रा बातें लिखी गई है जो आपके एनसीईआरटी में नहीं है और जो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि बीएमआई को अच्छा से नहीं समझाया गया एनसीईआरटी में, लेकिन बॉडी मास इंडेक्स को मैंने अपने कॉपी में अच्छे से समझा रखा है, ठीक है, कि बीएमआई अगर 25 से ज़्यादा हुआ तो आप ओवरवेट हो गए, 18.5 से कम हुआ तो आप अंडर यानी कि कुपोषित हो गए, आपको, आपको प्रोटीन मिनरल इस सब की ज़रूरत है, आपका पोषण कम है, ठीक है। तो इन सभी ज़रूरतों के लिए आप study material को बोरो कर सकते हैं। लास्ट डेट है खरीदने का एक, एक दिसंबर, बिकॉज एक दिसंबर तक के बाद क्या हो रहा है, हम लोग एक दिसंबर, एक दिसंबर से नया बैच शुरू कर रहे हैं जिसमें कि Sanskrit, English, SST, science, mathematics सब कुछ पढ़ाया जाएगा। संस्कृत के लिए एक सीरीज आएगा, इसका नाम है चाणक्य नीति। इंग्लिश के लिए आएगा गो ग्रामर, मैथ्स के लिए क्रैश कोर्स, साइंस के लिए भी क्रैश कोर्स और एसएसटी के लिए भी क्रैश कोर्स। इस तरह की सभी कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। इन सभी का नोट्स, सभी का study material का समरी, सभी का शॉर्ट नोट्स, सभी का प्रैक्टिस क्वेश्चन, सब कुछ जो है आपको दे दिया जाएगा, सब कुछ जो है आपको बता दिया जाएगा जो कि study material खरीदेंगे उनको, ठीक है। अगर study material के बारे में और भी डिटेल चाहिए तो आप वही सी नंबर पे कॉल कर सकते हैं जो नंबर मैंने आपको जस्ट दिया था, that is 74886547 and 38। So thank you so much guys, thank you for watching. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, पढ़ाई करते रहें। जो भी डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, और अच्छा लगे तो जो भी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है लिखा हुआ आप उसको जरूर से जरूर फॉलो करिए, और उम्मीद है कि आप फॉलो करते भी हैं। अब थोड़ा सीरियस हो जाइए और सीरियस होकर के पढ़ाई शुरू कीजिए। So thank you so much, bye bye and take care, good night और गुड डे, बाय बाय।